Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो देखिए, 1st grade Sanskrit का रिजल्ट आ चुका है। जिन बच्चों ने नहीं देखा है तो यहाँ पर मैं आप लोगों को कट ऑफ और रोल नंबर दोनों ही दिखा देती हूँ। बहुत ही आराम से वीडियो को पॉज करके अपना रोल नंबर जो है यहाँ चेक करें। जिनका भी नंबर आ गया है तो वो लोग जो हैं अपने डॉक्यूमेंट तैयार कर लें। बहुत बहुत बधाई उन बच्चों को, क्योंकि बहुत ही मेहनत के बाद जो रोल नंबर है वो हमें दिखाई पड़ता है, ठीक है। और जिनका आ जाता है नंबर तो उनका खुशी का ठिकाना नहीं रहता है, क्योंकि बच्चों ने काफ़ी मेहनत की होती है। मेहनत के साथ साथ जो है इंतज़ार भी जो होता है वह भी बहुत मुश्किल से कटता है टाइम कि कब रिजल्ट आएगा, कब हमें अपना रोल नंबर देखने को मिलेगा। तो वीडियो को पॉज करके और फिर जो है आराम से अपना रोल नंबर देखिए। और कट ऑफ जो है वो आप देख रहे हैं, जैसे बायो की, फिजिक्स की गई है, संस्कृत में देखिए कट ऑफ जो है वह भी इतनी ज़्यादा नहीं गई है। टोटल 404 बच्चों को बुलाया जाएगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। कट ऑफ की अगर हम बात करें तो यहाँ पर भी कट ऑफ इतनी ज़्यादा हाई नहीं गई है। देखिए जनरल की 288 गई है, वहीं अन्य कैटेगरी को जो है वो और भी ज़्यादा फ़ायदा मिल रहा है। ये जो डेट ऑफ बर्थ है, बच्चे सोचते हैं कैटेगरी हमें शो हो रही है, कट ऑफ मार्क्स शो हो रहा है, ये डेट ऑफ बर्थ से क्या मतलब है? इसका मतलब ये है जब दो कैंडिडेट समान अंक के होते हैं तो जो ज़्यादा उम्र का बच्चा होता है तो उसको सिलेक्ट कर लिया जाता है, ठीक है। और ये डेट ऑफ बर्थ जो है इसीलिए यहाँ पर दिखाई जाती है, ठीक है। यानी दो बच्चे हैं, एक का जो है 283 मार्क्स है, दूसरे के भी 283 मार्क्स है। अब उन दोनों में से किसका चयन होगा, तो जिसकी उम्र ज़्यादा होगी तो उसी को सिलेक्ट कर लिया जाएगा। जनरल में 288.81 गई है कट ऑफ। ई डब्ल्यू एस देखें, ई डब्ल्यू एस में भी जो है कम गई है 274.31। वहीं पर एस सी की 243 गई है, एस टी की 232 गई है, ओ बी सी 269 गई है, वहीं एम बी सी की 250 गई है। देखिए कट ऑफ जो है वो सबसे ज़्यादा डिपेंड करता है क्वेश्चन paper कैसा आया और दूसरा कितने बच्चे जो हैं वो शामिल हुए एग्ज़ाम देने के लिए, ठीक है। तो ये दो चीज़ें जो है डिपेंड करती हैं कट ऑफ पर। तो इसलिए हम ये नहीं कह सकते हैं कि जो 1st grade में आ रहा है कट ऑफ वही second grade या थर्ड ग्रेड में भी रहेगा।
तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट रिजल्ट की यदि कोई भी सूचना आती है तो उसके बारे में भी हम बात करेंगे। और चैनल पर एनसीईआरटी बुक जो है वो क्लास सिक्स की कंप्लीट हो चुकी है। सेवन्थ क्लास हम स्टार्ट करेंगे। बहुत अच्छे तरीके से आप लोग जो हैं वो पढ़ते चलिए। जो भी न्यू स्टूडेंट हैं, यदि आप अभी से पढ़ना स्टार्ट नहीं करेंगे तो इतना सारा कोर्स जो होता है, Syllabus आप खुद देखते हैं बहुत ज़्यादा होता है, वो कवर नहीं हो पाता है और लास्ट में हौच पौच हो जाता है। फिर बच्चे जो हैं बहुत परेशान हो जाते हैं और रिवाइज भी नहीं कर पाते हैं। तो अभी से ही स्टार्ट करें। क्लास सिक्स की एनसीईआरटी कंप्लीट हो गई है। इसके साथ ही rajasthan जीके की जो वन लाइनर है सिक्स क्लास की, वह भी कंप्लीट हो गई है। तो हम साथ साथ लेकर चल रहे हैं एनसीईआरटी और rajasthan जीके को, क्योंकि यही सबसे बड़ा पार्ट है आपके एग्ज़ाम के लिए जो सबसे ज़्यादा पूछा जाता है और बच्चे इनमें सबसे ज़्यादा मार्क्स लेते हैं तो उनका सिलेक्शन तो होकर ही रहता है। वन लाइनर की अगर मैं बात करूं, चैप्टर पढ़ने की भी ज़रूरत नहीं है आपको, वन लाइनर आपका पूरा चैप्टर कवर करती है। जिनको लगता है कि हमें चैप्टर पढ़ना बहुत ज़रूरी है, प्लेलिस्ट में जाकर देखिएगा, सिक्स से टेन तक की कंप्लीट जो है rajasthan जीके की बुक भी मैंने आप लोगों को पढ़ाई है। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.